वेखम बैक आप देखने हैं टैक्स करूँ मेरे साथ मुंबई से बलवंत जैन बने वे हमारी टैक्स एक्सपर्ट आपके तमाम सवालों का जवाब देने के लिए अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी को अगर कोई बेचता है जिसमें कि बलवाजी दो सेनारियों हो सकते हैं एक कि पुजेशन मिला हो या पर जब पुजेशन ना मिला हो दोनों ही सिच्वेशन में अगर इसकी बिक्री होती है मुनाफ़ा होता है जो भी कमाई होती है उस पर टैक्स की देनदारी कैसे काकुलेट करेंगे प्रिंग का ऐसा है कि जो अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी को बीचने पर जो प्रॉफिट होता है उस पर और बिल्डिंग के लिए जो रिक्वार्मेंट है वो चौबीस महीने का है परन्तु वो बिल्डिंग का फुली कंस्ट्रक्टेड होनी चाहिए यह केस में जैसे आप जो बेच रहे हैं पजेशन मिलने के पहले तो आपका जो बिल्डिंग या फ्लेट पाने का जो अधिकार है वो ट्रांसपर कर रहे हैं तो अगर 36 महीने के पहले आप ट्रांसपर कर रहे हैं तो शौट टम होगा 36 महीने के बाद है तो लॉंग टम माना जाएगा उसमें 36 महीने में के बाद अगर आप बेच रहे हैं तो आपको जो 54 F में पूरा का पूरा जो कंसिडरेशन है वो आप पड़ेगा या 54 EC में exemption ले सकते हैं यह तो scenario हो गया आपका possession लेने के पहले बेचा अगर possession लेने के बाद में बेचते हैं तो income tax act में जैसे कोई provision नहीं है कि यह transfer नहीं माना जाएगा या जो आप possession लेते हैं उसके पहले का जो आपका holding period है वो यह वाले holding period में add किया जाता है जैसे बाकी कई चीजों में यह है जैसे आपको inheritance से कोई property वगरे मिलती है तो पुराने वाले जो ओनर ने कभी कितने टाइम तक रहा कि उसका holding period भी इसमें गिना जाता है तो मेरी राय में मतब जैसे provision तो है नहीं तो जिस दिन आपको possession मि वो आपको possession मिला उसके बाद से गिना जाएगा तो वापिस आपको 24 महीने तक रखना पड़ेगा long term के लिए उगर 24 महीने के पहले बेज देते हैं हाला कि आपका booking से 24 से या 36 महीने से ज्यादा हो गया होगा परंतो अगर possession मिलने के बाद में अगर 24 महीने के पहले बेज दे है और अगर commercial property है तो 54 F में और 54 EC में 54 F में क्या होता है आपको पूरा का पूरा consideration इस net consideration invest करना पड़ता है परंतो अगर residential house है तो आपका जो capital gain index करने के बाद में है वही invest करना पड़ता है परंतो आपको investment या तो bond जो capital gain bonds है या दूसरी residential property में करना पड़ेगा तो बहुत ही detail में बलवन जी ना इसका जवाब दे दिया है बस ध्यान रहे possession लेने के पहले अगर आप कर रहें 36 महीने आपको वह property hold करनी है और अगर possession के बाद तो फिर 24 महीने लग जाएगा कि आपको इस property को hold करके रखना है